Fatty liver simply means liver full of fat. Hello and welcome back to my channel SkinCare Remedy. दोस्तों, आज के इस video में हम एक बहुत ही सीरियस कंडीशन के बारे में बात करने वाले हैं जो है Fatty Liver. आज हम बात कर रहे हैं नॉन अल्कोहलिक Fatty Liver के बारे में। तो अगर आप हमारे चैनल को विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और video को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अगर आपके फ्रेंड्स एंड फैमिली किसी में भी Fatty Liver डिजीज़ है तो आज का ये video आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा, तो video को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आपके लीवर में बहुत ही कम अमाउंट पे फैट जमा होता है तो टेंशन लेने की कोई बात नहीं है, लेकिन अगर लंबे समय तक आपके लीवर पर फैट स्टोर होने लगता है और ज़्यादा मात्रा में होने लगता है तो अगर लंबे समय तक रहेगा आपके हेल्थ के लिए बहुत ही डेंजरस बन सकता है। इसके पॉजिटिव साइड्स ये है कि fatty liver disease can be reversible. Fatty liver की जो स्टेजेस है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और हमें इस बारे में जानना बहुत ज़रूरी है कि कौन से स्टेज है जहाँ पे Fatty Liver रिवर्स होता है और ऐसा कौन सा स्टेज है जहाँ पे Fatty Liver को हम रिवर्स नहीं कर सकते हैं। तो चलिए पहले जान लेते हैं वो कौन कौन से स्टेजेस है। सिंपल Fatty Liver यानी कि Grade 1, यहाँ पे जो आपका फैट डिपोजिशन है आपके लीवर पर बहुत ही कम अमाउंट में है और जो कि बिल्कुल रिवर्सिबल है और इससे कोई भी आपको हार्म नहीं होगा अगर टाइम पे आप इसका ट्रीटमेंट लेंगे। सेकेंड स्टेज है स्टीटोहेपेटाइटिस, यानी कि यहाँ पे स्टेज आता है आपका Grade 3 का। हमारा जो सिंपल Fatty Liver है वहाँ पे Grade 1 और Grade 2 भी कवर होता है, क्योंकि Grade 1 से Grade 2 में जब जाता है फैट डिपोजिशन थोड़ा ज़्यादा होता है। लेकिन स्टीटोहेपेटाइटिस में क्या होता है, यहाँ पे जो आपकी फैट की डिपोजिशन है बहुत ज़्यादा होता है और लीवर को ये फुला के थोड़ा बड़ा कर देता है, इन्फ्लेमेशन हो जाती है। ये भी रिवर्सिबल कंडीशन है। स्टेज 3 है Fibrosis, जहाँ पे आपकी लीवर इन्फ्लेमेशन बढ़ जाता है और स्कार्स होने लगता है, फिर भी ये स्टेज रिवर्सिबल है। स्टेज 4 जो बहुत ही डेंजरस है और इसको बोला जाता है Chirosis. इस स्टेज में लीवर में स्कार्स बहुत ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से ये स्कार्स लीवर को डैमेज पहुंचाने लगती है और इस स्टेज में आप रिवर्स नहीं कर सकते, यानी कि स्टेज 4 जो Chirosis है ये इरिवर्सिबल स्टेज है। सेकेंडली हम बात करेंगे साइंस एंड सिम्टम्स के बारे में। देखिए, बहुत हद तक देखा गया है कि Fatty Liver जिनको होता है उनको इनिशियल स्टेज में कोई भी साइंस या फिर सिम्टम्स दिखाई नहीं देता, लेकिन कभी-कभार किसी-किसी में ये साइंस ज़रूर आता है, जैसे कि किसी-किसी को नोजिया होता है, किसी-किसी को, अ, स्किन में येलो पड़ना, इच्ची स्किन होना या फिर जॉन्डिस होना, किसी किसी को बहुत ज़्यादा वीकनेस होता है या फिर खाने का बिल्कुल मन नहीं करता या फिर खाने के बाद आपको बहुत ही थकावट सा महसूस होता है, सोने को मन करता है। मतलब ये सारे जो है Fatty Liver के ही साइंस एंड सिम्टम्स हैं। तो इसका ट्रीटमेंट के बारे में हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आपको वेट लॉस पे ध्यान देना है, क्योंकि अगर आप वेट लॉस नहीं करेंगे तो आपका Fatty Liver जो है रिवर्स नहीं होगा। ये सबसे पहला और इम्पॉर्टेंट स्टेज है। आपको वेट लॉस करना है, आपके जो करंट वेट है उससे 10% वेट आपको लॉस करना है। लेकिन ये वेट लॉस का जो प्रोसेस है आपको बहुत ग्रेजुअली इसको कमाना है, बहुत ग्रेजुअली इसको मेंटेन करना है। अगर बहुत इंस्टेंटली बहुत फास्ट आप वेट लॉस करेंगे, आपका वेट लॉस तो नहीं होगा, ऊपर से आपका जो फैट डिपोजिशन है लीवर में वो ज़्यादा हो जाएगा और उल्टा आपके सेहत के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक हो जाएगा। और जो रिकमेंडेड वेट लॉस के कैटेगरी है, आपको पर वीक पॉइंट फाइव से लेके वन के जी तक वेट लॉस करना है और आपको हमेशा अल्कोहल को अवॉइड करना है। आपको अपने खान पान यानी कि अपने डाइट का स्पेशली केयर लेना है। ज़्यादा ऑयली चीज़ें, ज़्यादा मसालेदार नमक वाले चीज़ों को आपको अवॉइड करना है। ज़्यादा से ज़्यादा फल सब्जियां आपको खाना है। रेगुलरली आपको एक्सरसाइज करना है, रनिंग करना है, स्विमिंग करना है। आपके लिए जो इजी है रनिंग करना है, रनिंग कर सकते हैं, एक्सरसाइज कर सकते हैं। अगर आप स्विमिंग करना चाहते हैं स्विमिंग कर सकते हैं। अगर आपको वेट लिफ्टिंग करना है वेट लिफ्टिंग कर सकते हैं। इससे जो आपके हेल्थ है, इससे जो आपके लीवर के फंक्शन है, लीवर की जो ये Fatty Liver डिजीज़ है रिवर्स होने में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। और अगर आप चाहते हैं कि अगर आपको प्रॉपर डाइट चार्ट चाहिए, आपको क्या खाना है, आपको डाइट पे कैसे मेंटेन करना है, इस टॉपिक के ऊपर हम नेक्स्ट वीडियो ज़रूर डालेंगे। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में। अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलिए और अपना और अपने सेहत का बहुत ज़्यादा ध्यान रखिएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही। Take care, bye bye.